इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह एक स्टेरोइड है और इसे निवारक के रूप में जाना जाता है आपको तेजी से काम करने वाला रिलीव भी होना चाहिए क्योंकि यह दवा अस्थमा के दोरे को नहीं रोकेगी जो पहले ही शुरू हो चुका है आपका डॉक्टर आपको बताएगा कि आपको कितनी बार बुनेस शूनि दशमलव पांच रैस्प्यूल्स का उपयोग करने की आवश्चकता है यह महत्वपून है कि आप अपने अस्थमा को प्रभावी धंक से नियंतरत करने के लिए आवश्चक नियूनतम खुराक लें इस दवा का प्रभाव कुछ दिनों के बाद ध्यान देन योग्य हो सकता है लेकिन कुछ हफतों के बाद ही अधिक्तम तक पहुंच जाएगा प्रभावी होने के लिए इस दवा का नियमित रूप से उपयोग किया जाना चाहिए इसलिए कोई लक्षन ना होने पर भी इसे लेते रहें किसी भी लक्षन का मतलब यह नहीं है कि दव अपना काम कर रही है यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका अस्थमा खराब हो सकता है इसका उपयोग अचानक अस्थमा के दौरे से राहत पाने के लिए नहीं किया जाना चाहिए यदि अस्थमा का दौरा पढ़ता है तो अपने त्वरित राहत इनहेलर प्र मूह या गले में फंगल संक्रमन हैं अगर आपको ये मिलते हैं तो इसे लेना बंद न करें बलकि अपने डौक्टर से बात करें आप अपने मूह और गले को पानी से धोकर या अपने इनहेलर का उपयोग करने के बाद अपने दांतों को ब्रश करके इन लक्षनों को रोकन में मदद कर सकते हैं अन्य दुरलब दुश प्रभाव हैं जो गंभीर हो सकते हैं अगर आप उनके बारे में चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें सामाने तोर पर आपको उन स्थितियों से बचने की कोशिश करनी चाहिए जो आपके अस्थमा को खराब करती हैं आप की ट्रिगर और धूंडपान न करने का प्रयास करें बुनेस शूनि दशमलव पांच रैस्प्यूल्स लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको तपेदिक आपके मूह हुया फेफ़रों में कोई संक्रमन या लीव की बीमारी है इसे लेते स समय आपको संक्रमन होने का खत्रा अधिक हो सकता है इसलिए सर्दी और फ्लू वाले लोगों से दूर रहें यदि आप लंबे समय तक बनेस शूनि दशमलव पांच रैस्प्यूल्स का उप्योग करते हैं तो इससे कमजोर हड्या यानि की ऑस्टियोपरोसिस और आपकी से पूछे कि क्या या दवा लेना सुरक्षित है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल न